आइए जानते हैं सांप के पैर क्यों नहीं होते। सांप का नाम सुनते ही शायद आपके भी रोंगटे खड़े हो जाते होंगे, या हो सकता है कि आपने सांप करीब से देखा हो कि आपको सांप से कोई खौफ ही ना लगता हो। सामान्य तौर पर तो सांप का जिक्र डर पैदा करने के लिए काफी होता है, लेकिन क्या कभी आप ये सोच पाए हैं कि सांप रेंगता क्यों है, चलता क्यों नहीं है, और क्या आपने कभी सांप के पैर देखे हैं? इन सारे सवालों का जवाब जानने के लिए क्यों ना आज इसी बारे में बात की जाए। तो चलिए आज सांप के पैरों से जुड़ी दिलचस्प जानकारी लेते हैं। सांप के पैर क्यों नहीं होते? सांप के जीवाश्म के अध्ययन ने सांप के पैरों से जुड़े इस रहस्य से पर्दा उठाने की कोशिश की है। साइंटिस्ट्स ने 90 लाख साल पुराने सांप के अवशेष का अध्ययन करके महत्वपूर्ण जानकारी हासिल की है। एडिनबर्ग यूनिवर्सिटी में हुए शोध के अनुसार आधुनिक सांप और जीवाश्म के सीटी स्कैन की तुलना करने पर पता चला है कि आज अगर सांप के पैर नहीं होते हैं तो इसके पीछे उनके पूर्वज जिम्मेदार हैं। स्टडी के अनुसार सांपों के पूर्वज बिलों में रहा करते थे और इस वजह से बिल में घुसने के लिए उन्हें रेंगना पड़ता था। ऐसा करते रहने से उन्हें रेंगने की आदत पड़ गई और उनके पैरों का इस्तेमाल होना बंद हो गया। ऐसा पीढ़ी दर पीढ़ी होते रहने के कारण ही शायद उनके पैर विलुप्त हो गए। एक तीन डी मॉडल की सहायता से वैज्ञानिकों ने जीवाश्म के कानों के आंतरिक अंगों और आधुनिक सांपों के अंगों की तुलना की। इसमें ये पाया गया कि जीवाश्म के कान में एक विशेष प्रकार की संरचना होती है जो शिकार और शिकारियों का पता लगाने में सहायक होती है, लेकिन ये संरचना आज पानी और जमीन में रहने वाले सांपों में मौजूद नहीं है। दोस्तों, ऐसा आप अपनी किताबों में भी पढ़ चुके हैं कि सांप के पैर बिलों में रहने के कारण लुप्त होते चले गए और अब जीवाश्म पर हुए अध्ययन ने भी इसी बात को फिर से स्पष्ट किया है कि सांप के पैर पीढ़ी दर पीढ़ी इस्तेमाल नहीं किए जाने पर विलुप्त हो गए। उम्मीद है जागरूक पर सांप के पैर क्यों नहीं होते कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी और आपके लिए फायदेमंद भी साबित होगी।